C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू, तेरहवां पाठ, स्मार्ट चार्ट, पृष्ठ 175 इस पृष्ठ पर कुछ रंग बिरंगे फूलों के चित्र दिए गए हैं। अलग अलग रंग के फूल। क्या तुम कभी बगीचे में गए हो? तुमने वहाँ किस किस रंग के फूल देखे? क्या ज्यादातर फूल पीले रंग के थे? चित्र में अलग अलग फूलों को देखो। Talika को पूरा करो। यहाँ पर दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है फूलों का रंग और दूसरे में लिखा है फूलों की संख्या। अब आपको इस चित्र को देखकर फूलों की संख्या भरनी है। आइए करते हैं। फूलों का रंग नीला, फूलों की संख्या रिक्त स्थान, फूलों का रंग लाल, फूलों की संख्या रिक्त स्थान, फूलों का रंग नारंगी, फूलों की संख्या रिक्त स्थान और फूलों का रंग बैंगनी, फूलों की संख्या रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ पर फूलों के साथ एक लड़की और एक बिल्ली का चित्र भी बना है। पृष्ठ 176 Talika देखो और फूल बनाओ। अब दिए गए रिक्त स्थानों को पूरा करो। क, रिक्त स्थान की संख्या सबसे Zyada है। अब बताओ ये कितने हैं? रिक्त स्थान। ख, रिक्त स्थान की संख्या सबसे कम है। अब बताओ ये कितने हैं? रिक्त स्थान। ग, रिक्त स्थान Zyada हैं रिक्त स्थान से। और घ, रिक्त स्थान Zyada हैं रिक्त स्थान से। हम सड़क पर क्या-क्या देखते हैं? इस पृष्ठ पर ट्रैफिक का एक चित्र बना है जिसमें बहुत सारे यातायात के साधन दिखाए गए हैं और साथ ही कुछ बच्चे और कुछ व्यक्ति भी हैं। शिक्षकों के लिए निर्देश। ये अध्याय आंकड़ों के साथ काम करने की आरंभिक भूमिका है। आंकड़ा गणित का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। छठी तक आते आते बच्चों को आंकड़े इकट्ठा करने, उन्हें दर्ज करने, बार चार्ट और Talika में प्रस्तुत करने, आंकड़ों के पैटर्न को समझने और निष्कर्ष निकाल सकने में सक्षम होना चाहिए। शिक्षक इसके लिए बच्चों के अनुभवों से कई रोचक और मजेदार उदाहरण चुन सकते हैं। यहाँ दिए गए चित्रों को भी कई तरह के वर्गीकरण के अभ्यास के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि फूलों में कितनी पंखुड़ियाँ हैं। पृष्ठ 177।
इस पृष्ठ पर बाईं तरफ एक घोड़े और एक लड़की का चित्र है। लड़की कह रही है, क्या इस स्मार्ट चार्ट में एक घोड़ा बगैर घुड़सवार के घुस सकता है? इसी चित्र के दाहिनी तरफ दो खाने दिए गए हैं। पहले में यात्रा का तरीका और दूसरे में कितने शब्द लिखा है। अब आपको पिछले पृष्ठ पर दिए गए दृश्य को देखकर इन खानों को भरना है। पहला, यात्रा का तरीका, पैदल लोग, कितने, रिक्त स्थान। यात्रा का तरीका, साइकिल, कितने, रिक्त स्थान। यात्रा का तरीका, स्कूटर, कितने, रिक्त स्थान। इसी तरह से तुम और यातायात के साधनों को ढूंढो और उनके नाम लिखो और वो कितने हैं उनकी संख्या भी लिखो। इन प्रश्नों के जवाब दो। क, इस चित्र में आने जाने का कौन सा तरीका सबसे Zyada दिखाई दे रहा है? रिक्त स्थान। ख, आने जाने का कौन सा तरीका गाड़ी सबसे कम दिखाई दे रहा है? रिक्त स्थान। ग, पैदल चलने वाले लोगों की संख्या रिक्त स्थान की संख्या से Zyada है। और घ, बसों की संख्या रिक्त स्थान की संख्या से कम है। कितनी बार छह आया? क्या तुमने पासे से कोई खेल खेला है? पासे के अलग-अलग पहलुओं पर कितनी बिंदियां हैं? इसी पृष्ठ पर अंतिम भाग में कुछ बच्चे दिखाए गए हैं जो घेरा बनाकर बैठे हैं और उनके बीच में एक पासा रखा है। उन पर छह बिंदियां दिखाई गई हैं। पृष्ठ 178। पासा फेंको। पासा फेंकने पर जो पहलू ऊपर आया उसमें देखो कितनी बिंदियां हैं। हर बार पासा फेंकने के बाद Talika में ऊपर आई संख्या के सामने एक ऐसा यानी स्लैश का निशान लगाओ। पासा 30 बार फेंको और हर बार Talika में एक निशान लगाओ। उदाहरण के लिए राबिया ने अपना पासा 30 बार फेंका। तीन वाला पहलू पांच बार आया। यहां पर पासे पर तीन बिंदु दिखाए गए हैं। उसने अपनी Talika में ऐसा बनाया। यहां पर दो खानों में पहले खाने में एक पासे पर तीन बिंदु और दूसरे वाले खाने में पांच स्लैश दर्शाए गए हैं।
अब अपनी Talika को भरो। यहां पर दो खाने हैं। पहले खाने में लिखा है पासे का पहलू और दूसरे में लिखा है कितनी बार आया। हर बार फेंकने पर स्लैश का निशान। पासे का पहलू, पासे पर एक बिंदु, कितनी बार आया, रिक्त स्थान। पासे का पहलू, पासे पर दो बिंदु, कितनी बार आया, रिक्त स्थान। पासे पर तीन बिंदु, कितनी बार आया, रिक्त स्थान। पासे पर चार बिंदु, कितनी बार आया, रिक्त स्थान। पासे पर पांच बिंदु, कितनी बार आया, रिक्त स्थान। और पासे पर छह बिंदु, कितनी बार आया, रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ पर बीच वाले भाग में एक चिड़िया का दृश्य भी बना है। क, पासे का कौन सा पहलू सबसे Zyada बार आया? ख, पासे पर छह बिंदु कितनी बार ऊपर आया? रिक्त स्थान बार। ग, पासे पर चार बिंदु वाला पहलू रिक्त स्थान वाले पहलू से Zyada बार ऊपर आया। और घ, अपनी Talika अपने साथ बैठे साथी से मिलाओ। दोनों तालिकाओं में कोई फर्क नजर आया? पृष्ठ एक सौ उनासी। आसपास के लोगों से पता लगाओ। एक, आसपास के लोगों से उनकी मनपसंद मिठाई के बारे में बात करो और Talika भरो। यहां पर दो खाने दिए गए हैं। पहले पर लिखा है मनपसंद मिठाई और दूसरे पर लिखा है लोगों की Sankhya. एक, जलेबी, लोगों की Sankhya, रिक्त स्थान। अब आप अपने मन से पांच और मिठाइयों के नाम लिखिए और उनके सामने ये भी लिखिए कि कितने लोगों को ये मिठाई पसंद है। ऊपर की Talika को देखते हुए इन प्रश्नों का जवाब दो। क, सबसे Zyada पसंद की जाने वाली मिठाई, रिक्त स्थान। ख, सबसे कम पसंद की जाने वाली मिठाई, रिक्त स्थान। ग, रिक्त स्थान मिठाई का नाम को रिक्त स्थान मिठाई का नाम से Zyada पसंद किया जाता है। घ, रिक्त स्थान को रिक्त स्थान से Zyada पसंद किया जाता है। ड़, रिक्त स्थान को रिक्त स्थान से Zyada पसंद किया जाता है। और च, रिक्त स्थान को रिक्त स्थान से Zyada पसंद किया जाता है। सबसे नीचे एक घोड़े का चित्र बना है। घोड़ा कहता है, अपने आसपास के जानवरों से भी पता करो। हम्म। पृष्ठ 180 दो, अपने दोस्तों से यह पता लगाओ कि उनके घरों में कितने लोग रहते हैं और इस Talika को भरो। यहाँ पर एक घोड़े का चित्र है जो सोच रहा है, क्या मैं अपने जैसे स्मार्ट घोड़ों का भी स्मार्ट चार्ट बनाऊँ? साथ ही यहाँ पर दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है साथ रहने वाले लोगों की संख्या और दूसरे खाने में लिखा है कितने परिवारों में। अब आप रिक्त स्थानों को स्वयं भरिए। साथ रहने वाले लोगों की संख्या एक, अकेला। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या दो लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या तीन लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या चार लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या पाँच लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या छह लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या सात लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या आठ लोग। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। साथ रहने वाले लोगों की संख्या रिक्त स्थान। कितने परिवारों में? रिक्त स्थान। क। सबसे Zyada घरों में रिक्त स्थान लोग रहते हैं। ख। एक घर में रहने वाले लोगों की सबसे कम संख्या रिक्त स्थान है। और ग। चार लोगों के परिवारों की संख्या रिक्त स्थान है। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में कुछ बच्चे घेरा बनाकर खेल रहे हैं और दूसरे चित्र में एक लड़की दिखाई गई है। पृष्ठ एक सौ इक्यासी। तीन, तुम्हारी Kaksha के साथी आज दोपहर में खाने के लिए क्या लेकर आए हैं? पता लगाओ और नीचे लिखो। यहाँ पर दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है खाने का सामान और दूसरे में लिखा है बच्चों की संख्या। अब तुम स्वयं इन खानों को भरो।
क, दोपहर में खाने के लिए कौन सी चीज़ सबसे Zyada बच्चे लाए? रिक्त स्थान। ख, कौन सी चीज़ सबसे कम बच्चे लाए? रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ पर आखिरी हिस्से में एक पेड़ दर्शाया गया है, जिसकी टहनियों पर बच्चे बैठे हुए हैं और कुछ बच्चे नीचे खड़े हैं। पृष्ठ एक सौ बयासी, चार्ट बनाओ और सजाओ। उपस्थिति बोर्ड, तारीख आठ दो दो हज़ार सात। यहाँ पर चार खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है कक्षा, दूसरे में बच्चों की संख्या, तीसरे में उपस्थित बच्चे और चौथे में अनुपस्थित बच्चे लिखा है। कक्षा एक, बच्चों की संख्या सत्ताईस, उपस्थित बच्चे पच्चीस, अनुपस्थित बच्चे दो। कक्षा दो, बच्चों की संख्या तेईस, उपस्थित बच्चे बाईस, अनुपस्थित बच्चे एक। कक्षा तीन, बच्चों की संख्या चौबीस, उपस्थित बच्चे इक्कीस, अनुपस्थित बच्चे तीन। कक्षा चार, बच्चों की संख्या बाईस, उपस्थित बच्चे अट्ठारह, अनुपस्थित बच्चे चार। और कक्षा पाँच, बच्चों की संख्या पच्चीस, उपस्थित बच्चे तेईस, अनुपस्थित बच्चे दो। कुल। अब आप इसमें बच्चों की संख्या को जोड़कर लिखें। कुल। बच्चों की संख्या रिक्त स्थान, उपस्थित बच्चे रिक्त स्थान, अनुपस्थित बच्चे रिक्त स्थान। ये बोर्ड हर कक्षा में बच्चों की संख्या को बताता है। ये उपस्थित और अनुपस्थित बच्चों की भी जानकारी देता है। इस School में कुल मिलाकर कितने बच्चे हैं? रिक्त स्थान। ये चार्ट जिस दिन का है, उस दिन School में कुल कितने बच्चे अनुपस्थित थे? अनुपस्थित छात्रों की संख्या। यहाँ पर दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है कक्षा और दूसरे में लिखा है अनुपस्थित बच्चे। कक्षा एक, अनुपस्थित बच्चे, दो बच्चों का चेहरा। कक्षा दो, अनुपस्थित बच्चे, एक बच्चे का चेहरा। कक्षा तीन, अनुपस्थित बच्चे, तीन बच्चों का चेहरा। कक्षा चार, अनुपस्थित बच्चे, चार बच्चों का चेहरा। और कक्षा पाँच, अनुपस्थित बच्चे, कोई भी नहीं।
ये चार्ट अनुपस्थित बच्चों की संख्या को बताता है। हर अनुपस्थित बच्चों को चेहरे से दिखाया गया है। इस चार्ट में कक्षा पांच के अनुपस्थित बच्चों को दिखाओ। यहां पर एक चित्र भी बनाया गया है, जिसमें एक बच्चा टेबल पर खड़े होकर ब्लैक बोर्ड पर उपस्थित और अनुपस्थित बच्चों की संख्या को लिख रहा है। पृष्ठ एक सौ तिरासी। अब चार्ट को देखो और खाली जगह को भरो। क, किस कक्षा में अनुपस्थित बच्चों की संख्या सबसे Zyada है? रिक्त स्थान। ख, किस कक्षा में अनुपस्थित बच्चों की संख्या सबसे कम है? रिक्त स्थान। ग, किस कक्षा में तीन बच्चे अनुपस्थित हैं? रिक्त स्थान। घ, कक्षा चार में और कक्षा पांच में अनुपस्थित बच्चों की संख्या रिक्त स्थान और रिक्त स्थान है। तुम्हारा हाथ कितना लंबा? अपने चार दोस्तों का एक Samooh बनाओ। रद्दी कागज की पट्टियां काटो। इन पट्टियों की चौड़ाई बराबर होनी चाहिए। हर बच्चे के हाथ की लंबाई को कागज की पट्टी से नापो। हाथ की लंबाई के बराबर पट्टी को काटो और उस बच्चे का नाम लिखो। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में कुछ बच्चे दिखाए गए हैं जो आपस में ये खेल खेल रहे हैं और साथ ही कागज की पट्टी पर कुछ बच्चों के नाम भी लिखे हैं। पृष्ठ एक सौ चौरासी। रोहन, जेकब और गीता ने भी अपना हाथ नापा। उन्होंने अपनी पट्टियों को ऐसे चिपकाया जैसे दिखाया गया है। यहां पर एक खड़ी और एक लेटी रेखा बनी है। इस ग्राफ में बाईं तरफ हाथ की लंबाई और नीचे दाईं तरफ बच्चों के नाम लिखे हैं। हाथ की लंबाई रोहन आठ सेंटीमीटर, गीता नौ सेंटीमीटर और जेकब दस सेंटीमीटर। इस चित्र को देखो और खाली स्थान भरो। क, जेकब के हाथ की लंबाई गीता के हाथ की लंबाई से रिक्त स्थान Zyada या कम है। ख, गीता के हाथ की लंबाई रोहन के हाथ की लंबाई से रिक्त स्थान Zyada या कम है। ग, रिक्त स्थान का हाथ सबसे लंबा है और घ, रिक्त स्थान का हाथ सबसे छोटा है।
नीचे दिए गए चार्ट में अपने Samooh के सभी दोस्तों की पट्टियों को चिपकाओ। पट्टियों के बीच कुछ दूरी रखो। अब यहाँ पर एक खाली चार्ट है, जिसमें बाईं तरफ़ हाथ की लंबाई और दाईं तरफ़ नीचे छात्र का नाम लिखा है। अब तुम इस दिए गए चार्ट में अपने दोस्तों के नामों की पट्टियाँ चिपकाओ। ध्यान रहे कि हर पट्टी में कुछ दूरी होनी चाहिए। पृष्ठ Sankhya एक सौ पिचासी। School आने वाले बच्चे। इस पृष्ठ पर एक चित्र के माध्यम से यह दिखाया गया है कि यातायात के साधनों में अलग-अलग बच्चे अपने School को जा रहे हैं और कुछ बच्चे पैदल भी जा रहे हैं। इस चित्र को देखो और Talika को पूरा करो। यहाँ पर एक Talika दी गई है जिसके अलग-अलग छह खाने हैं। पहले खाने में सबसे ऊपर लिखा है आने का तरीका, दूसरे खाने में लिखा है ट्रैक्टर और बाकी खाने खाली हैं। आइए अब इसे करते हैं। आने का तरीका ट्रैक्टर, छात्रों की Sankhya तीन। अब आप बाकी बचे हुए खानों में आने का तरीका लिखें और उसके बाद नीचे छात्रों की Sankhya लिखें। तीन बच्चे ट्रैक्टर से आ रहे हैं। हम Talika में तीन लिखते हैं। हम चार्ट में ट्रैक्टर के ऊपर तीन चेहरे भी बनाएँगे। चार्ट में चेहरे बनाकर दिखाओ कि कितने बच्चे बस, साइकिल आदि से आते हैं। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में ऊँट का चित्र है और उसके ऊपर एक बच्चा बैठा है। ऊँट कह रहा है, तुम्हारी Kaksha में ऐसे कितने बच्चे हैं जो मेरी पीठ पर कभी नहीं चढ़े? यहाँ पर एक ग्राफ दिखाया गया है। ग्राफ के बाईं तरफ़ छात्रों की Sankhya और नीचे की तरफ़ वाहनों का नाम लिखा है, जैसे बस, ट्रैक्टर, साइकिल, रिक्शा, पैदल। अब आप चित्र को देखकर इन्हें भरो। उदाहरण के तौर पर तीन बच्चे ट्रैक्टर से अपने School जाते हैं तो तीन बच्चों के चेहरे ट्रैक्टर के ऊपर बनाए गए हैं। अब आप बस, साइकिल, रिक्शा और पैदल जाने वाले बच्चों के चेहरे उनके ऊपर बनाओ कि कितने बच्चे उनके द्वारा School जाते हैं। पृष्ठ एक सौ छियासी। खाली जगहों को भरो। क, ज्यादातर छात्र School रिक्त स्थान से आते हैं। ख, पैदल आने वाले छात्रों की Sankhya साइकिल से आने वाले छात्रों की Sankhya से रिक्त स्थान Zyada या कम है।
ग, School में सबसे कम छात्र रिक्त स्थान से आते हैं। अब समझे इसे स्मार्ट चार्ट क्यों कहते हैं? सिर्फ इसे देखकर हम बहुत कुछ जान सकते हैं। चलो कुछ और ऐसे चार्ट बनाएं। यहां पर कुछ बच्चों का चित्र बना है। अभ्यास का समय अपने आसपास की चीजों को देखकर स्मार्ट चार्ट बनाओ, जैसे किस चिड़िया में अलग-अलग तरह के Rang सबसे Zyada होते हैं। यहां पर एक तोते और एक मोर का चित्र बना है। किस जानवर को पालतू बनाने के लिए सबसे Zyada पसंद किया जाता है? यहां पर एक बिल्ली और उसके बच्चे का चित्र और साथ ही एक सांप का चित्र बना है। सांप बोला, मुझे। पृष्ठ एक सौ सतासी। तुम्हारी नापसंद सब्जी। कौन सी सब्जी तुम्हें सबसे Zyada नापसंद है? अपने दोस्तों से भी पूछो और Talika में भरो। यहां पर दो Talika दी गई हैं। पहली Talika में नापसंद सब्जी लिखा है और दूसरी Talika में बच्चों की Sankhya लिखा है। अब तुम अपने दोस्तों से पता करके उनकी नापसंद सब्जी और उन बच्चों की Sankhya लिखो। इस Talika का इस्तेमाल करके नीचे दिए गए चार्ट में चेहरे बनाओ। हर बच्चे के लिए चेहरे को उस सब्जी के ऊपर बनाओ जिसे वो नापसंद करते हैं। सबसे Zyada नापसंद की जाने वाली सब्जी रिक्त स्थान। कौन सी सब्जी सबसे कम बच्चे नापसंद करते हैं? रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में एक ग्राफ बना है जिसमें बाईं तरफ बच्चों की Sankhya और नीचे की तरफ लिखा है नापसंद सब्जी का नाम। अब आपने नीचे दिए गए चार खानों में नापसंद सब्जी के नाम लिखने हैं और उनके ऊपर जितने बच्चे उस सब्जी को नापसंद करते हैं उनके चेहरे बनाने हैं। इसी के साथ तेरहवां पाठ स्मार्ट चार्ट यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.